जय हिंद मित्रों, आज हम कंप्यूटर मेमोरी से संबंधित प्रश्नों का, महत्वपूर्ण प्रश्नों का पार्ट टू लेकर उपस्थित हैं। इसके पहले हम एक भाग इसका जो एक पार्ट इसका लोड कर चुके हैं, तो ये कंप्यूटर मेमोरी का दूसरा पार्ट है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, किसी स्टोरेज मीडियम में स्टोर की जा सकने वाली डाटा की अधिकतम मात्रा को क्या कहते हैं? तो इसमें डी सही है, स्टोरेज क्षमता उसे कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, जब आप इसमें सेव करते हैं तो आपका डाटा तब भी सुरक्षित रहेगा जब कंप्यूटर बंद कर दिया जाता है। तो फोर्टी थ्री देखते हैं कौन सा सही है। फोर्टी थ्री इसमें सी सही है, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस से कहते हैं, इसमें जो है डाटा सुरक्षित रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं, C D R W disc खाली स्थान। तो फोर्टी फोर देखते हैं कौन सा सही है, इसमें डी सही है, को इरेज और रीराइट किया जा सकता है। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं, कौन सी डिवाइस डाटा और प्रोग्राम के बीच का अंतर समझ सकती है? फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव में देखते हैं, फोर्टी फाइव में डी सही है, माइक्रो प्रोसेसर। नेक्स्ट है, यदि मेमोरी चिप वोलेटाइल हो तो खाली स्थान। तो फोर्टी सिक्स देखते हैं, इसमें भी सही है, इस इसके कंटेंट खत्म हो जाएंगे यदि कन, यदि करंट टर्न ऑफ कर दिया जाए। नेक्स्ट देखते हैं, रीड ओनली मेमोरी यानी रोम की कौन सी विशेषता उसे उपयोगी बनाता है? तो फोर्टी सेवन देखते हैं कौन सा सही है। तो फोर्टी सेवन में देखते हैं, इसमें भी सही है, रोम में डाटा को खतरा नहीं होता, बिजली ना होने पर भी वह उसमें रहता है। नेक्स्ट देखते हैं, जब प्रोसेसर उनका प्रयोग करता है तब डाटा और प्रोग्राम कहाँ रखे जाते हैं? फोर्टी एट में देखते हैं कौन सा सही है। तो फोर्टी एट में ए सही है, मेन मेमोरी उसे कहते हैं। नेक्स्ट, डीवीडी खाली स्थान का उदाहरण है, इन डीवीडी किसका उदाहरण है, ये फोटो पूछा गया है। तो फोर्टी नाइन देखते हैं, इसमें भी सही है, ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है। नेक्स्ट देखते हैं, स्टोरेज मीडिया के रूप में निम्न में से क्या सीडी रोम के फायदे हैं? तो फिफ्टी देखते हैं, फिफ्टी में ए सही है, बृहत स्तर पर डाटा और जानकारी स्टोर करने की करने का सीडी रोम एक कम खर्चीला एक्सपेंसिव इनएक्सपेंसिव तरीका है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन से घटकों के विषय में स्टोरेज और मेमोरी भिन्न है? तो फिफ्टी फर्स्ट में देखते हैं, तो फिफ्टी फर्स्ट में इसमें डी सही है, ये सभी है यानी कीमत, मूल्य, विश्वसनीयता और गति, ये तीनों हैं। नेक्स्ट देखते हैं, कौन से मीडिया में डाटा जानकारी उनमें यूजर द्वारा एक से ज़्यादा बार स्टोर करने लिखने की क्षमता है? फिफ्टी टू देखते हैं, इसमें कौन सा सही है। फिफ्टी टू में इसमें बी सही है, C D R W disc. Next देखते हैं, स्टोरेज मीडिया जैसे सीडी जो सूचनाएँ खाली स्थान के प्रयोग से लिखती हैं और पढ़ती हैं, तो उसे कहते क्या है ये पूछा गया फिफ्टी थ्री में। फिफ्टी थ्री में ए सही है, रेड लाइट के लेसर झरो झरोके से। नेक्स्ट देखते हैं, जब पावर ऑफ बंद की जाती है तब कैचे और प्रमुख मेमोरी अपने कंटेंट्स खो देते हैं, वो वे हैं। तो फिफ्टी फोर में देखते हैं, इसमें सी सही है, वोलाटाइल उसे कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सा स्टोरेज डिवाइस उपकरण ऐसा है जो कठिन रिजिड स्थायी रूप से स्थापित मैग्नेटिक डिस्क का प्रयोग डाटा जानकारी स्टोर करने हेतु किया जाता है। तो फिफ्टी फाइव में देखते हैं कौन सा सही है, इसमें भी सही, हार्ड डिस्क उसे कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा स्टोरेज डिवाइस उपकरण का उदाहरण है। फिफ्टी सिक्स में देखते हैं कौन सा सही है, इसमें डी सही है, ये सभी है, यानी चुंबकीय मैग्नेटिक डिस्क, टेप्स, डीवीडीज। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सा ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है। फिफ्टी सेवन में देखते हैं कौन सा सही है, इसमें ए सही है, डिजिटल वर्सटाइल डिस्क। नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर की प्रमुख मेमोरी को खाली स्थान भी कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है ये पूछा गया है। तो फिफ्टी एट में देखते हैं, इसमें डी सही है, प्राथमिक या प्राइमरी मेमोरी, आंतरिक मेमोरी या प्राइमरी मेमोरी, ये सभी कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, डिस्क को ट्रैकों और सेक्टरों में विभाजित करने की प्रक्रिया क्या है। फिफ्टी नाइन देखते हैं, फिफ्टी नाइन बी सही है, फॉर्मेटिंग उसे कहते हैं। नेक्स्ट है, डिस्क के उस कंटेंट को क्या कहते हैं जो विनिर्माण के समय रिकॉर्ड किया गया हो और उसे प्रयोक्ता परिवर्तित या इरेज नहीं कर सकता है। तो सिक्सटी देखते हैं कौन सा सही है, सिक्सटी में इसमें सी सही है, केवल रीड। नेक्स्ट देखते हैं, स्थायी स्टोरेज डिवाइस कौन सी है। तो सिक्सटी वन देखते हैं, इसमें ई सही है, हार्ड डिस्क है। नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर के स्पेस को क्या कहते हैं जिसमें डाटा लोड होता है और काम करता है। तो सिक्सटी टू में देखते हैं कौन सा सही है, इसमें डी सही है, रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी। नेक्स्ट देखते हैं, किसी स्टोरेज लोकेशन को आइडेंटिफाई करने के लिए प्रयुक्त नंबर या नाम या नंबर को क्या कहते हैं ये पूछा गया है। तो थर्टी थ्री में देखते हैं, सिक्सटी थ्री में देखते हैं, सिक्सटी थ्री में इसमें सी सही एड्रेस उसे कहते हैं। नेक्स्ट है, रैम निम्नलिखित में से किसका एक उदाहरण है। रैंडम एक्सेस मेमोरी निम्नलिखित में से किसका एक उदाहरण है। तो चौंसठ में देखते हैं कौन सा सही है, इसमें चौंसठ में सी सही है, वोलाटाइल मेमोरी। नेक्स्ट देखते हैं अड़सठवां, निम्न में से कौन सा स्टोरेज माध्यम नहीं है।
तो पैंसठवां देखते हैं कौन सा सही है। पैंसठवां में इसमें ई सही है, कीबोर्ड। नेक्स्ट देखते हैं, खाली स्थान में, खाली स्थान में वोलाटाइल चिप होते हैं, डाटा या इंस्ट्रक्शनों को अस्थायी रूप से स्टोर करता है, यानी कौन करता है ये पूछा गया है। तो सिक्सटी सिक्स में, सिक्सटी सिक्स इसमें डी सही है, RAM, random access memory. Next है, कंप्यूटर का कौन सा भाग सूचना को स्टोर करने में सहायक होता है? तो सिक्सटी सेवन में देखते हैं कौन सा सही है, इसमें सी सही है, डिस्क ड्राइव। नेक्स्ट है, रैम में स्टोर की गई सूचना वोलेटाइल मानी जाती है, जिसका अर्थ है कि, तो सिक्सटी एट में देखते हैं, सिक्सटी एट में बी सही है, स्थायी रूप से नहीं केवल अस्थायी रूप से है। नेक्स्ट देखते हैं, देरी से बचने के लिए अगले डाटा या इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस करने के लिए स्टोरेज स्पेस, यानी पूछा गया खाली स्थान। तो सिक्सटी नाइन देखते हैं, इसमें आई सही है, ए सही है, कैश उसे कहते हैं, स्पेस कैश। नेक्स्ट देखते हैं, रैम व सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस प्राथमिक तौर पर खाली स्थान की दृष्टि से भिन्न होती हैं। तो सेवेंटी देखते हैं कौन सा सही है, सेवेंटी में ए सही है, उनमें पीरियड डाटा स्टोर किया जाता है। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं, यदि प्रयोक्ता को सीपीयू में तत्काल उपलब्ध सूचना की जरूरत हो, यह खाली स्थान स्टोर की जानी जानी चाहिए, तो स्टोर की जानी चाहिए। तो इसमें सेवेंटी वन में देखते हैं कौन सा सही है, सेवेंटी वन में बी सही है, रैम रैंडम एक्सेस मेमोरी में। नेक्स्ट है, रैम का पूर्ण रूप है, तो इसमें देखते हैं रैंडम एक्सेस मेमोरी, इसमें डी सही है, सेवेंटी टू में ई सही है, ई सही है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से किस मेमोरी चिप की गति अधिक तेज है? तो सेवेंटी थ्री देखते हैं कौन सा सही है, सेवेंटी थ्री इसमें सी सही है, यस रैम। नेक्स्ट देखते हैं, तीन सही एक बटा दो यानी साढ़े तीन इंच की फ्लॉपी ड्राइव किस प्रकार की डिवाइस है? सेवेंटी फोर देखते हैं कौन सा सही है इसमें, इसमें डी सही है, स्टोरेज उसे कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, फर्मवेयर से हमारा तात्पर्य है, तो सेवेंटी फाइव देखते हैं कौन सा सही है, सेवेंटी फाइव में इसमें डी सही है। प्रोग्रामों का सेट निर्माण के समय कंप्यूटर को रीड ओनली मेमोरी में प्री इंस्टॉल किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से क्या स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है? सेवेंटी सिक्स देखते हैं कौन सा सही है, सेवेंटी सिक्स इसमें डी सही है, रैम रैंडम एक्सेस मेमोरी जो है स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, रैम वोलाटाइल मेमोरी है क्योंकि सेवेंटी सेवन में इसमें देखते हैं कौन सा सही है। सेवेंटी सेवन में सी सही है। डाटा रिटेन करने के लिए इसे सतत पावर सप्लाई की ज़रूरत होती है। नेक्स्ट देखते हैं, डी रैम का लाभ है। सेवेंटी एट में देखते हैं कौन सा सही है। इसमें ए सही है, या से एस रैम से सस्ता है, या से यहाँ से एस रैम से सस्ता है, यह जो है एस रैम से सस्ता है। नेक्स्ट देखते हैं, जो डिवाइसें इंफॉर्मेशन स्टोर करती हैं और कंप्यूटर कार्य करने के लिए जिनका प्रयोग करता है उन्हें क्या कहा जाता है, यह पूछा गया है। सेवेंटी नाइन में देखते हैं कौन सा सही है। इसमें डी सही है, स्टोरेज डिवाइस उसे कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, सीपीयू वर्तमान में जिन प्रोग्रामों और डाटा को प्रोसेस कर रहा होता है उन्हें स्टोर करने के लिए किस कंप्यूटर मेमोरी का प्रयोग किया जाता है। एट्टी देखते हैं कौन सा सही है। एट्टी में बी सही है, इंटरनल मेमोरी उसे कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, जब इसमें बिजली बंद हो जाती है तो मेमोरी के कंटेंट्स ग्रुप नष्ट नहीं होंगे। तो एट्टी वन में देखते हैं कौन सा सही है। इसमें डी सही है, उपयुक्त सभी, यानी रोम, ई ई पी रोम और ई ई पी रोम उपयुक्त सभी है। नेक्स्ट देखते हैं, सी डी आर डब्ल्यू का पूरा रूप है, बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। एटी टू में देखते हैं कौन सा सही है। इसमें ई सही है, compact disc rewritable, rewritable. Next देखते हैं, फाइल सिस्टम स्थायी रूप से खाली स्थान संग्रहण में रहता है। एटी थ्री में देखते हैं कौन सा सही है। इसमें बी सही है, सेकेंडरी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस मेमोरी यूनिट को प्रोसेस, प्रोसेसर द्वारा अधिक तेजी से अभिगम किया जा सकता है। तो इसमें देखते हैं एट्टी फोर में, एट्टी फोर डी सही है, कैश मेमोरी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, स्टोरेज डिवाइस कौन सी नहीं है। तो एटी फाइव में देखते हैं कौन सा सही है। इसमें डी सही है, प्रिंटर जो है स्टोरेज डिवाइस नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं मित्रों, इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या द्वितीयक संचयक यूनिट नहीं है। 86 में देखते हैं, इसमें ए सही है, RAM, random access memory. Last question, DVD क्या है। तो 87 में देखते हैं, डिजिटल वीडियो डिस्क है वो। धन्यवाद मित्रों।